Hello guys welcome to my YouTube channel और मेरे चैनल का नाम है Badrivishal Rawat. तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज एक वीडियो गौशाला की। वो बनाई थी मैंने दिवाली से पहले। तो दिवाली से पहले जैसे मैंने बताया कि मेरी मेरा ये फ़ोन ख़राब हो गया था, बहुत सारी वीडियो बनाई थी, दीपावली में बनाई थी, दीपावली की थी और गौशाला की थी और भी बहुत सारी वीडियो थी। तो सारी डिलीट हो गई थी और उसमें से एक बड़ी मुश्किल से ये मिल गई गौशाला वाली तो मैं आज आपको ये शेयर करने वाली हूँ। और बिना देखे ही, आधा देखे ही स्किप मत करना, प्लीज़ वीडियो पूरी लास्ट तक देखना, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो आपको दिखाते हैं हम ये गौशाले की वीडियो।
दिल्ली गेट
तो आज जा रहे हैं हम गौशाला और यहाँ पे गाड़ियाँ चल रही हैं बहुत सारी और मुझे रोड क्रॉस करनी है यहाँ पे और साथ में वीडियो भी वीडियो भी ऑन कर रखी है हमने, वीडियो भी बना रहे हैं और ये रोड क्रॉस भी कर रही हूँ मैं। तो ये कर चुके हैं हम क्रॉस और गौशाला में कर चुके हम गेट के अंदर एंट्री और ये जा रहे हैं हम गेट के अंदर। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ लगी हैं। ये यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा दान दून करते हैं। तो देखिए कितनी सारी गाड़ियाँ हैं बाहर पार्किंग में और यहाँ पे पूरी ये देखो गाड़ी भर रखी चारे से, कितना सारा चारा रखा है यहाँ पे। और ये देखिए बहुत बड़ी गौशाला फ़ैन भी चल रखे हैं यहाँ गायों के लिए। तो अंदर की साइड में जा रहे हैं हम। ये देखिए <clears throat> पूरा दिखा रहे हैं आपको। तो इस साइड इधर है गाय, इधर दोनों साइड में थी तो पहले हम जा रहे हैं इस साइड में। और यहाँ पे देखिए सफ़ेद गाय दूर से दिख रही है, उसमें लिखा है राधे राधे, इतना बढ़िया लग रहा है देखो। तो प्लीज़ आप लोग भी हमें कमेंट में राधे राधे लिख के भेजना, हमें बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, राधे राधे लिखा है गाय पे, दूरी से दिख रहा था। और यहाँ पे देखिए अब कुछ होने वाला है यहाँ पे फनी। यहाँ पे मेरा बेटा है ना, ये गाय लेट रखी है तो मेरा बेटा शेर की आवाज़ में गाय को डराता है। तो गाय देखो अब क्या करती है।
लेकिन उसकी मम्मी मारेगी गंदा वाला।
दिव्यांशु कर।
इस गाय के पास मेरा बेटा दोबारा जाने वाला नहीं है। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ दान करते ही रहते, लोग लाते रहते हैं रोटी, गुड़ वगैरह। और ये देखिए गाय कितनी प्यारी लग रही है, यहाँ पे चारा खा रही है। तो यहाँ पे लोग आते ही रहते हैं, कुछ ना कुछ पूरी, रोटी, केला, गुड़ और ये चारा चूरा सब हम देख रहे थे। तो सब देख के कुछ ना कुछ लोग देख के ही जा रहे थे और आ आ रहे थे बार बार सब देने। तो यहाँ बहुत कुछ देते हैं लोग गाय को। और ये देखिए गाय भी कमज़ोर कोई भी गाय नहीं थी, इतनी मतलब सही सेहत सही बन रखी थी गाय की, कमज़ोर कोई भी नहीं लग रही थी। तो लग रहा था गाय की सेहत देख के कि यहाँ खूब सारा चारा आता है, लोग दान दून बहुत अच्छा करते हैं, क्योंकि सारी गाय अच्छी बन रखी थी, एकदम सुंदर लग रही थी। तो यहाँ पे पूछ रही थी मैं चारा, तो यहाँ बैठे थे अंकल जी कमरे के अंदर, और मैंने अंकल जी को पूछा कि अंकल जी मेरे को चारा कहाँ मिलेगा, तो उन्होंने बोला बेटा आपको बाहर रोड पे मिलेगा। और मैंने सोचा कि मेरे को यहीं गौशाला के अंदर मिल जाएगा, तो नहीं, मेन रोड पे था चारा। और जा रही हूँ मैं चारा लेने बाहर रोड पे। तो इधर देखा मैंने तो इधर थी एक मंदिर दिख रही यहाँ पे, तो वो मंदिर है कान्हा जी का और राधा रानी का, बहुत ही सुंदर मंदिर। और ये देखिए बांसुरी दिख रही, और जय राधा रानी जय कान्हा जी। और यहाँ पे है दान पेटी, दान पेटी पे पूरा एड्रेस लिखा था इधर, यहाँ पे यहाँ का गौशाला का एड्रेस भी लिखा है इधर ही। और यहाँ पे छोटा सा ये मंदिर देखिए, यहाँ पे भी दिए जला रखे हैं। और बगल में इधर था पीपल का पेड़ ये।
भैया चारा कैसे दिए? चारा कैसे? पाँच रुपए किलो। एक बाल्टी बाल्टी रखी है ना, वो दस की एक है। भैया ज़्यादा नहीं, ज़्यादा लेंगे तो कम नहीं होगा? और गुड़ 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 कहाँ पे मिलेगा? यही मिल जाएगा। किलो कैसे दिए गुड़? साठ रुपए किलो? अच्छा साठ रुपए किलो गुड़ है।
तो यहाँ पे चारा है पाँच रुपये किलो और ये बाल्टी है दस रुपये की, क्योंकि इसमें दो किलो चारा भर रखा है। तो यहाँ पे मैंने गुड़ पूछा, गुड़ कह रहे हैं साठ रुपये किलो, तो बहुत ज़्यादा बता रहे हैं कीमत गुड़ की। और किसी ने मेरे को बताया कि अंदर मार्केट पड़ता है तो वहाँ पड़ेगा आपको सस्ता गुड़। तो गुड़ होगा चालीस या पचास रुपये किलो, ये सीधा साठ रुपये किलो। तो यहाँ तो मेरे को महंगा लग रहा है। मैं जा रही हूँ मार्केट की तरफ, मैंने कहा मैं अंदर से लाती हूँ गुड़। तो यहाँ मार्केट की तरफ़ जा रही हूँ मैं और इधर मार्केट है। अभी तो मैं खाली आपको डेमो दिखाऊँगी मार्केट का, लेकिन जब मैं चारा, गुड़ वगैरह खिला के गाय को फिर दिखाऊँगी मैं मार्केट अच्छे से आपको। तो अभी दिखाऊँगी, खाली मैं अभी गुड़ लेने जा रही हूँ तो गुड़ लेके आती हूँ मैं।
गुड़ मिलेगा यहाँ?
गई यहाँ दुकान में गुड़ पूछने और इन्होंने भी काफ़ी महँगा बताया, साठ रुपये किलो। तो मुझे महँगा लगा और मैंने यहाँ भी नहीं लिया।
गुड़ कैसे दिए? साठ रुपए किलो।
तो मेरे को दिख गई एक दुकान इधर तो यहाँ गई मैं गुड़ लेने और इनको पूछा मैंने गुड़ तो ये नीचे बड़ा सा गुड़ रखा था तो ये बता रहे थे ये पचास रुपये किलो और ऊपर था जो दूसरा वो चालीस रुपये किलो तो उन्होंने बोला वो वाला ले लो।
ये नमक है डल्ली वाला नमक।
तो मैंने यहाँ पे ले लिया तीन किलो गुड़ और यहाँ पे देखिए बहुत सारी दाल भी है इधर। ये है मूंग की दाल, लेकिन लग नहीं रही है। मूंग की दाल हरी होती है, ये थोड़ा अलग लग रही है, लेकिन है ये मूंग की दाल। तो मार्केट से निकल गए हम बाहर और ले आई मैं तीन किलो गुड़। और यहाँ पे देखिए कितने अच्छे फूल हैं गेंदा के। और मैं यहाँ पे चारा ले रही हूँ। चारा मैंने दस किलो चारा कराया तो ये भैया ने कट्टे में भर के दे दिया। और ये कट्टा हो रहा था भारी तो एक तरफ़ से मेरे बेटा बेटा मेरी हेल्प कर रहा है, देखिए। और ये वीडियो हो रही बहुत लंबी तो हमें दूसरा पार्ट बनाना पड़ेगा तो हम दिखाएँगे आगे का दूसरे भाग में। नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।